आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो आपको हैरान कर देगी। एक कहानी जो प्यार, धोखा और हत्या की दर्दनाक सच्चाई को बताती है। ये है जगदीश सालुके की कहानी, जिसकी हत्या उनकी पत्नी ने की। एक पत्नी जिसने अपने पति के साथ सात जन्मों का वादा किया था, लेकिन उसे अपने पति की जान लेने का फैसला किया। क्या थी वह वजह जिसने जगदीश सालुके की पत्नी को ऐसा करने पर मजबूर किया? क्या थी वह सच्चाई जो इस हत्या के पीछे छुपी हुई थी? इस कहानी में कई सवाल हैं जो आपको परेशान करेंगे। क्या जगदीश सालुके की पत्नी ने सचमुच अपने पति की हत्या की? क्या वह अपने अपराध के लिए दोषी है? आज हम आपको इस मामले की गहराई से जानकारी देंगे। तो आइए इस दर्दनाक कहानी को जानने के लिए तैयार हो जाएं। जादिश सलुनखे एक तेईस वर्षीय युवक था जो मुंबई में रहता था। वह एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर था और अपने परिवार के साथ खुशी से जीवन व्यतीत कर रहा था। जादिश एक मेहनती और समर्पित व्यक्ति था, जो अपने परिवार और दोस्तों के साथ बहुत प्यार से रहता था। 29 दिसंबर 2018 को जगदीश सालुके की वृषाली ठाकरे से हुई। इस शादी से जगदीश सालुके तो बहुत खुश था और वृषाली के सारे गिले शिकवे भूल गया था। लेकिन वृषाली शादी से खुश नहीं थी। शादी के नाम पर उसने सिर्फ एक समझौता किया था। जैसे जैसे समय बीत रहा था वैसे वैसे वृषाली के व्यवहार में परिवर्तन आता जा रहा था। इसलिए उसने जगदीश को मारने के प्लान बनाए। 6 मार्च 2019 घटना के दिन वृषाली काफी खुश थी। उसने काम से लौटकर आए जगदीश सालुके से प्यार भरी बातें की और अपनी योजना के अनुसार उसके खाने में चूहे मारने की दवा मिला दी। खाना खाने के बाद जगदीश जब सोने के लिए अपने बेड पर गया तो उसका मन व्याकुल होने लगा। इसके पहले कि वह उठकर बाथरूम में जाता, वृषाली ने उसके गले में नायलॉन की रस्सी डालकर पूरी ताकत से उसका गला घोंट दिया। पुलिस ने जब जांच किया तो वृषाली ने परिवार वालों और पुलिस को गुमराह करने की काफी कोशिश की, लेकिन वह सफल नहीं हो पाई। इसके बाद पुलिस उसे पकड़ लिया और गिरफ्तार कर लिया।